मुझे भादा套 है पेयरे बचो आपकी नेक्स्ट एक्टिविटी हे एक्टिविटी बी ट्वेस एंद रइट तफॉल्यविंग लेटर्स पेयरे बचों आपको यहां पर पिच्चर्ज दी गई है और पिच्चर्ज की साथ आपको लेटर्स दिये गए है Capital letter और small letter दोनों तरह के letter यहां मौझूद है तो बच्चो आपको इन letters को trace करना है इन पर हाथ फेरना है और लिखना है किस तरह से देखो बच्चो यह है o for orange तो आपको इसके उपर हाथ फेरना है o for orange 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 यहां आपको लिखना है बच्चो और यहां o for orange यह है capital orange और यह है small orange next picture है बच्चो pencil और यह later है capital P और यह है small P तो आपको इन पर भी हाथ फेरना है P for pencil और आपको यहां पर लिखना है पहले लिखी गए हम लोग capital P P for pencil देखो देखकर बिल्कुल same कौन सी line को touch करना है कौन सी line में लिखना है देखकर आपको बराबर लिखना है और यह है लिखी गए हम लोग small P for pencil next है बच्चो next picture है Q for queen क्या है यह Q for queen यह है capital Q और यह है small Q आपको पहले हाथ फेरना है यहां पर Q for queen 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 और आपको यहां पर लिखना है पहले हम लोग लिखेगे capital Q Q for queen और फिर लिखेगे small Q Q for queen next picture है बच्चो rabbit क्या ही यह rabbit R for rabbit यह capital R और यह है small R अब हमें इस पर हाथ फेरना है R for rabbit और अब हमें यहां लिखना है R for rabbit R for rabbit capital R और small R इसी तरह बच्चो next तस्वीर है sun यह क्या है sun यह है capital S यह है small S आपको पर हाथ फेरना है S for sun S for sun S for sun S for sun यह capital S और यह है small S और देखकर सेम आपको बराबर लाइनों का इस्तिमाल करते हुए यहाँ पर बनाना है S for sun और यह है small S for sun next पिच्चर है बच्चो आपकी tree क्या ही यह tree यह है capital T यह है small T तो हमें इस पर पर प्रेस करना है हाथ फेरना है T for tree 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 और यहाँ लिखेगे हम लोग पहले capital T और फिर देखेगे small T इस तरह बच्चो आपकी टेक्सबुक के सफा नंबर 45 पर यह activity दी गई है आपको उन लेटर्स को ट्रेस करना है फिर हाथ फिरना है और आखर में लिखना है यह मश्रूर करके बच्चो आपको आपके अंग्रेजी की टीचर से चेट करवाना है आपको आपके बच्चो आपके घर्स अंग्रेजी की टीचर से भी टीचर से लिए यह जब चाहते है